नमस्कारम सो महिलाओं को यदि पूछें तो उनमें से 50 यही कहेंगी कि हमारे हॉर्मोन्स बिगडे हुए हैं या उन्हें सफेद पानी की शिकायत है इसके लिए आज मैं आपको आयरवेद में हमारी एक क्लासिकल मेडिसिन है जिसका नाम है पत्रांगासव इसके बारे में बताऊंगा यह अकेली ही काफी है इन सब समस्याओं से आपको निजात दिलाने के लिए तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि यह पत्रांगासव शीतल होता है इसलिए यह महिलाओं के हॉर्मोंस जो बिकड़ते हैं खासकर LH, FSH या चेहरे पे बाल आ जाना इस तरह से कई समस्याओं हॉर्मोंस से रेलेटिड हैं मूड स्विंग्स हो जाना पिरियर्ड्स का टाइम पे ना आना कमजोरी फील करना मासिक धर्म के दुरान दर्द होना यह सब चीजों में यह कारगर है और ज़्यादा ब्लीडिंग जिनको रहती है उनके लिए तो और भी अच्छा है अब आपको मैं बता दूँ इसमें डलता क्या क्या है थोड़ी सी इसकी पिच्चर डिजाइन हो जाए माइंड में कि यह है क्या दरसल पत्रांग आस्व का पत्रांग जो है यह एक तरह से पतंग की लकडी को कहते हैं मतलब एक तरह कि यह भी एक काश्ट है जड़ी बूटी है तो आप इसकी काश्ट तसीर जो है वो शीतल है ठंड़क देने वाली है साथ में इसके फिर इस तरह से कुछ ठंडी चीज़ें और मिली हैं जैसे सेमल के फूल सेमल भी ठंड़ा होता है इसी तरह नड़ा है गुड हल के फूलों की कलिया दारू हल्दी गर्मी भी बाहर निकालती है बाड़ी से और अगर कफ कठा हुए अंदर कहीं तो वो भी निकालती है तो कुल मिला करके इसमें 22 के आसपास जड़ी बुटिया है और फिर शहद, मुनक्का और गुड करके तो 25 हो जाती है सारी चीज़ों को उबाल के पानी उसी पानी में एक महीना ड्रमों में, लकडी के ड्रमों में बंद करके रख देते हैं तांकि उसमें बैक्टिरिया बने और वो उस बैक्टिरिया वो जड़ी बुटियों को दवाईयों को अंदर यंदर खाएं खा कर फिर वो दवाईयों को डबल कर देते हैं ये उनका मेन हमारे आयरवेद का थीम है कि अपने आप इसमें थोड़ी मात्रा में अल्कोहल भी बन जाती है इन मेडिसिंस में लेकिन डरिये नहीं वो आपको कोई नशादी नहीं करेगी तो नेचुरल है बिल्कुल और आयरवेद के स्टोर्स पर लब्द है अच्छी किसी क्वालिट होता है तो आप तो कहते हैं खराब नहीं होती है वो FSSCI या GMP जितने मापदंड सरकारों ने तै की हैं उनके इस आप से तो लिखना पड़ेगा ही पड़ेगा लेकिन अगर उस सुरक्षित बडबंद बोतल में काच की बोतल में पड़ी है तो वो सालो साल भी पड़ी रहे तो वो कोई खराब नहीं होती है बलकि उसका गुन बढ़ता है इसमें मैंने आपको जैसे की बताया है ये 25 चीज़ें डलती है तो इनका काम क्या है क्योंकि इसमें कुछ इस तरह की चीज़े भी है लॉंग आदी भी है केसर आदी भी है अला कि वो गर्मी नहीं करेगा अगर आपको सलाव दो तो मेरे मानिये जिनको भी पिर्येट्स के दुरान दर्ध रहता है कम पिरियेड़ जादा पिर्येड्स है सब भी हलातों में वीक नЕТ है या योटरस अतना कैपेबल नहीं है कंसीक करने के लिए कोई कारण नहीं फिर भी कंसीं नहीं हो रहा उन सब स् स्केरिज हो जाता है एक साल तक हम पीने के लिए एडवाईस करते हैं आयरुवेट के इसाफ से क्यों कि इसको मना नहीं करता है जे टॉनिक लिया जा सकता है महिलाओं को कोई दिक्ट नहीं है इससे आपको दीरे-दीरे कई कई साल निकल जाते हैं महिलाओं को लिकोरिया आदी से जूझते हुए सफेद पानी से जूझते हुए कईयों को इतना पुराना होने की वज़ा से इतना चिड़ चिड़ा हो जाता है कि सारा शरीर निचुड़ चुका होता है हड़ियां तक होखली हो चुकी होते लेकिन वो जान नहीं छोड़ता तो इसको अगर प्रयोक करते हैं तो आपको बहुत अराम मिलेगा इसको लेना कितनी मात्रा में है चार-चार चमच सुबह शाम बराबर पानी मिलाकर खाने के बाद लेना है अगर शरी दुबला पतला है तो खाने के तुरंत बाद ले सकते हैं अगर आप मुटापा है तो आदे गंटे बाद ले सकते हैं इस तरह से इसके साथ में भी कुछ मेडिसेंस चल सकती हैं वो फिर क्योंकि ये पक्तरांगा सब की ही वीडियो है तो उसका सारा का सारा विवरन जो है वो आपको अपने च करिए तब तक के लिए पत्रांगास मैं आपको बता दूं कि जिनको भी वीकनेस लगती है उनको पता है कि उनका यूट्रस या इंटर्नल पैल्विक अंग जो है जो नीचे के अंग है वो इतने मजबूत नहीं है जरासा मासिक धर्माया क्या कि बुखार हो गया दर्द होने लग गई तो उस स्तितियों में पत्रांगास सब तो अच्छा ही ही है लेकिन मैं एडवाइज करूंगा कि उसके साथ फिर चंदर प्रभावाटी ले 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 एक एक गोली सुबह शाम ऐसे ही आज सब के साथ अगर किसी को लगता है कि नहीं उसे बहुत जादा सफेद पानी है इस तरह की शिकायत है वीकनस नहीं है लेकिन सफेद पानी आदी है इस तरह से तो फिर इस पत्रांगास सब के साथ हो प्रदरांतक रस नाम की टैबलेट ले ले प्रदरांतक रस लोह यह कंप्लीट नाम है उस मैडिसिन का एक एक गोली सुबह शाम इसके साथ लेनी है य और एक तरह से इस तरह से रिशियों ने डिजाइन किया है इसको कि ये सीधा असर जा करके किसी प्रकार का भी प्रदर हो चाहे ओवर ब्लीडिंग हो उसमें काम करता है तो आपको ये समझ आ गया होगा फिर भी कुछ डाउट्स रह जाते हैं कि क्या करना क्या नहीं करना तो वो हॉर्मोनल इंबैलन्स की वीडियो में मैं सब कुछ आपको डिटेल में बताऊंगा आज फिलाल इतना ही नमस्कार झाल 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 झाल